Stock journey में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त अभिषेक शर्मा और इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं jsw steel के बारे में। यहां पर हम डिस्कस करेंगे क्या होने वाले हैं इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स, क्या होंगे टारगेट्स एंड क्या स्ट्रेटजी हम लेकर चलें नाइन्थ ऑफ मई के लिए। तो शुरू करते हैं दोस्तों, बात करते हैं आज के 15 मिनट्स चार्ट की। देखिए, जैसे ही स्टॉक ओपन होता है गैप अप ओपनिंग देखने को मिलती है। यहाँ पर भी गिरावट स्टॉक में जारी है। सिक्स नाइन्टी टू रुपीज़ ट्वेंटी पैसे पर ट्रेड करता हुआ स्टॉक नज़र आ रहा है। थ्री आवर्स चार्ट पर देखेंगे तो यहाँ पर भी गिरावट है। नीचे की तरफ इन लेवल्स पर सपोर्ट लेकर चल सकते हैं सिक्स हंड्रेड एंड सेवेंटी रुपीज़ का। अगर गिरावट जारी रहती है और ये लेवल भी स्टॉक ब्रेक करता है तो देखिए सिक्स सिक्सटी रुपीज़ की तरफ गिरावट हमें देखने को मिल सकती है। इन लेवल्स पर बिल्कुल भी हमें फ्रेश बाइंग नहीं करनी है दोस्तों, वेट एंड वॉच की स्ट्रेटजी यहाँ पर भी अपनानी है। सपोर्ट्स का ध्यान रखें, स्टॉप लॉसेस से लगाकर काम करें। बात करें टारगेट्स की, अगर ऊपर की तरफ फिर से तेज़ी आती है तो सबसे पहले जो टारगेट अचीव होगा वो होने वाला है दोस्तों सेवन ट्वेंटी फाइव, सेवन थर्टी का टारगेट। तो ये होने वाले हैं ऊपर की तरफ टारगेट, इनका आपको ध्यान रखना है दोस्तों। ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस लेवल है सेवन थर्टी वन, इसको ब्रेक करते ही शानदार तेज़ी देखने को मिल सकती है। तो सात सौ इकतीस रुपये के नीचे जो लेवल है उन पर बाइंग नहीं करें। सात सौ इकतीस से ऊपर कोई भी बाइंग की रिकमेंडेशन होने वाली है। तो यहाँ पर यही स्ट्रेटजी आपको अपनानी है दोस्तों। यहाँ पर फ्रेश बाइंग बिल्कुल ना करें, वेट एंड वॉच करके रख सकते हैं। तो यही बताने के लिए हमने वीडियो बनाई थी। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।